नमस्कार, मैं रवि प्रकाश, स्वागत है आपका Cobrapost पे। आज हमारे साथ एक ऐसे शख्सियत हैं जिनको आप विवादों के बाबा कह सकते हैं। वो अपना इंट्रोडक्शन खुद देंगे। बाबा, आप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए।
मैं बिग बॉस का हीरो स्वामी ओम जी बोल रहा हूँ और सभी Cobrapost के सभी दर्शकों से, श्रोताओं से, पाठकों से मैं ये अनुरोध करता हूँ कि ये एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू है और इसमें इसको आप लोग ध्यान से देखें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप फॉरवर्ड करें, क्योंकि इसमें जितनी बातें मैं कहने जा रहा हूँ वो अभी तक हमने कहीं किसी को कहा नहीं है और किसी ने इस तरह से इतने खतरनाक सवाल भी नहीं किए हैं जितने खतरनाक सवाल रवि जी करने जा रहे हैं।
अच्छा बाबा, सबसे पहले ये बताइए, आपका और विवादों का क्या नाता है जो आपका कहीं पीछा नहीं छोड़ती, जहाँ जाते हैं वहाँ विवाद पीछे पीछे?
देखिए, मेरा और विवादों का कोई नाता नहीं है। विवाद तो वो लोग बनाते हैं जिनका मन और स्वभाव विवादित है। मैं तो राष्ट्रभक्ति कर रहा हूँ पिछले पचपन वर्षों से इस देश में रामराज्य की स्थापना करने की का प्रयास कर रहा हूँ, अपराध मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त, सुपर पावर बनाने का प्रयास कर रहा हूँ। और जो लोग भ्रष्टाचारी हैं, जो लोग तामसी प्रवृत्ति के हैं, जो लोग दुराचारी हैं, जाहिर सी बात है उससे उनको तकलीफ होगी, क्योंकि उनके दुष्कर्मों का मैं बाधक हूँ और सुकर्मों का मैं उद्बोधक हूँ, तो इसीलिए उनको दुख होना। और दूसरी बात, आप लोग एक गाना आप लोगों ने सुना होगा कि अच्छों को बुरा साबित करना दुनिया की पुरानी आदत है। तो मैं अच्छा हूँ, जिस क्राइस्ट को सूली पर लटकाया गया, भगवान गुरु नानक देव जी को पत्थर मारा गया, शिरडी के साईं बाबा को पत्थर मारा गया, भगवान श्री कृष्ण को छलिया कहा गया, माखन चोर कहा गया। तो ये प्रकृति का नियम है कि जब तक आदमी जीवित रहता है, ये भारत की परंपरा है, जो आदमी क्रांतिकारी मेरी तरह होता है और जीवित रहता है तो उसकी निंदा की जाती है, मरने के बाद उसकी पूजा शुरू कर देते।
तो नहीं, ठीक है, आप कह रहे हैं कि आप बहुत क्रांतिकारी हैं, लेकिन विवाद हर कोई आपके खिलाफ ही क्यों हो जाता है? ऐसा क्या हो जाता है? आप बिग, बिग बॉस के घर में गए, वहाँ भी काफ़ी विवाद रहा, आपको किसी किस तरह निकाला गया, ऐसा क्या हो जाता है? आप ऐसा क्यों, ऐसा क्या कर देते हैं जो ये सब?
ये बिग बिग बॉस के घर से मुझे निकाला नहीं गया, मैं बिग बॉस को लात मार करके मैं खुद बाहर निकला हूँ, क्योंकि सलमान खान ने 30 दिसंबर 2016 को जब मेरे देश के खिलाफ बात किया और जब उसने कहा कि वो हाफिज सईद अजहर मसूद दाऊद इब्राहिम का चेला आईएसआई का एजेंट है, तो उस वक्त चूंकि मैं देशभक्त हूँ, मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ, मैंने उसको घसीट घसीट करके मारा और उसी के वजह से मुझे निकाला गया, जो इन लोगों ने अभी तक इतने शर्म के मारे अभी तक उस बात की घोषणा नहीं की।
आ, आप कह रहे हैं कि आपने सलमान खान को घसीट घसीट के मारा। आप सलमान खान से ज़्यादा ताकतवर हैं।
हाँ। मैं सलमान खान से ज़्यादा ताकतवर इसीलिए हूँ क्योंकि मेरे अंदर देशभक्ति की ताकत है। सलमान खान पी के धुत था, लुढ़क रहा था, उसके अंदर और मैंने तो ज़िंदगी में कभी पिया नहीं, लेकिन मैंने ये ज़रूर सुना है कि जो आदमी पी करके धुत होता है उसका अपना शरीर तक नहीं चलता है, तो वो क्या मेरे से लड़ेगा।
तो क्या उनके कोई गार्ड नहीं थे?
गार्ड की इन गार्ड को मैंने, सेरा को मैंने अंदर आने नहीं दिया था, उनके किसी भी गार्ड को मैंने अंदर नहीं आने दिया था। मैंने उनको ये कहा था कि ये मेरा घर है, कानून के मुताबिक जिस घर में हम रहते हैं उसमें उसका जो कब्जेदार है वो मालिक है, उसका बनाने वाला या उसका ऑनर उसका मालिक नहीं होता। मैंने उनको यही कहा था, जब तक मैं इस घर में हूँ तब तक इस घर का मालिक मैं हूँ, बिग बॉस नहीं है और सलमान खान नहीं है, इसीलिए जो मैं कहूँगा वही होगा। मैंने सेरा को भी नहीं आने दिया, ना किसी सिक्योरिटी गार्ड को अंदर आने दिया।
नहीं ठीक है लेकिन हर चीज़ जो आपके साथ होता है वो भी आपके खिलाफ क्यों हो जाता है? ऐसा क्या कर देते हैं आप?
देखिए, ये आपको गलतफहमी है। मेरे साथ में आज वहाँ से बिग बॉस के घर से निकलने के बाद मैं चार जनवरी को वहाँ से निकला हूँ, तब से लेकर आज तक मुझे लाखों लोग मिल चुके हैं। उसमें से एक भी व्यक्ति ने मेरे सामने मेरी निंदा नहीं की। उसमें से 99% लोगों ने मेरे चरण स्पर्श किए हैं और 1% लोगों ने हाथ जोड़ करके ये कहा है कि मैं बिग बॉस शो सिर्फ आपके लिए देखता था, जिस दिन ये घोषणा हुआ कि आप निकल गए, हमने अपना टेलीफोनी, हमने अपना टेलीविज़न भी स्विच ऑफ कर
लेकिन ठीक है ठीक है आप कह रहे हैं ये लोग मानते हैं या फिर जो बाकी लोग भी थे लेकिन जब बाहर आए बाहर भी विवाद रहा कहीं मारपीट कहीं कुछ हुआ अभी हाल फ़िलहाल की जो घटना है फिर वो अगर साहब आपके चाहने वाले हैं तो ऐसा क्यों हो रहा है?
देखिए देखिए ये चाहने ये मेरे ये लोग ना तो देशभक्त हैं, ये सारे के सारे सीआईए एजेंट हैं। और ये जाहिर सी बात है, अरविंद केजरीवाल चूँकि खुद सीआईए एजेंट है, उसको मैंने 20 जनवरी 2013 को मारा, तो वो और किताब लिखा हम लोगों ने देशद्रोही अरविंद केजरीवाल, जिसकी पहले कॉपी हमने उसने उसको दी थी, तो वो लोग मेरे ऊपर में अटैक करेंगे। दूसरी बात
अच्छा आपने सलमान को भी मारा केजरीवाल को भी मारा और अब फिर भी आप बाहर घूम रहे हैं किसी ने आपके खिलाफ कोई कंप्लेन नहीं की?
देखिए, कंप्लेंट तो सलमान ने मेरे खिलाफ केस कर रखा है ना, उसने मानहानि का केस कर रखा है बॉम्बे में, और उसमें भी मैं जीतूंगा और उसको जेल भेजूंगा, मैं जेल नहीं जाने वाला, क्योंकि मेरे पास सारे सबूत हैं उसके खिलाफ।
अभी जो हाल फ़िलहाल जो घटनाएँ हुई है अभी दो तीन दिन पहले की बात है उसमें ऐसा क्या हो गया था क्या हुआ कुछ बताएँगे आप?
हाँ। देखिए, ये लोग पिछले चार महीने से हमारे मुकेश जैन जी के पीछे पड़े हुए थे कि स्वामी ओम जी को आप हमारे प्रोग्राम में लाइए, हम उनका अभिनंदन करना चाहते हैं। मैंने जैन साहब को ये कहा था, मैं किसी प्रोग्राम में जाता नहीं हूँ, लेकिन इनको उसमें से एक व्यक्ति जो था वो इनका परिचित निकला, उसके ऊपर में इन्होंने विश्वास कर लिया और उसके वजह से ये गए। लेकिन जब हमने डीपली उसका स्टडी किया तो मुझे ये पता लगा कि सलमान खान और दाऊद इब्राहिम का भाई कास्कर अनीस इब्राहिम कास्कर और ये एक गोडसे नाम का एक फ़िल्म बनाया एक आतंकवादी ने ये अजहर मसूद और आईएसआई से पैसा लेकर के जिसका नाम संतोष है, जिसको हमने इतने रिलीज़ नहीं होने दिया थिएटर में। इन लोगों ने मिलकर के मीटिंग की। सलमान खान ने एक करोड़ रुपया इनको दिया कि किसी भी तरीके से स्वामी ओम जी की हत्या करनी है और ये प्लानिंग की गई। चूँकि मैं ओम जी हिंदू महासभा का ग्लोबल प्रेसिडेंट हूँ, गोडसे जी का और वीर सावरकर जी का मैं परम भक्त हूँ।
तो मतलब आप कह रहे हैं जो अभी तीन दिन पहले यहाँ पे हमला हुआ है वो सलमान खान ने करवाया
जी। सलमान खान आईएसआई सीआईए ये आईएसआई भी सीआईए के से फंडिंग होती है। और केजरीवाल के लोग, वो जो औरत है वो जो चरित्रहीन औरत है जो चीख रही है, इनवाइट करने में वो भी औरत शामिल थी। लेकिन वहाँ पर चूँकि पिछले चार महीनों से लगातार स्क्रिप्ट तैयार हो रहा था मेरे ऊपर जानलेवा हमला करने के लिए, तो उस औरत ने उसकी उसकी अगुवाई की और वो औरत अभी भी अरविंद केजरीवाल की वो प्रेमिका है, मनीष सिसोदिया की प्रेमिका है।
अरे आप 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 देखिए आप दूस आपने आप दूसरे के कैरेक्टर पे सवाल उठा रहे आप पर जो उठ रहे हैं उसके पूरे जवाब नहीं दे रहे।
तो ज़ाहिर सी ज़ाहिर सी बात है, हमने सारा रिकॉर्ड निकाल लिया उसका।
ये बताइए कि आपके पास ये इन्फॉर्मेशन से कहाँ से आती है कि सीआई का एजेंट है आईएसआई का एजेंट है आप कहाँ से लाते हैं ये खबर?
ऐसा है कि मेरे मेरे पास में बहुत सारे डिटेक्टिव एजेंसीज हैं जिनके थ्रू मैं ये सारा इन्फॉर्मेशन लेता हूँ, नंबर वन। नंबर टू, मैं एक तांत्रिक भी हूँ, लेकिन तांत्रिक होने के नाते जो मैं जान सकता हूँ, जो मैं जानता हूँ, उसका सबूत तो मैं नहीं किसी को दे सकता। लेकिन जो अभी मैं जो कुछ भी मैं बोल रहा हूँ, डिटेक्टिव एजेंसीज के थ्रू मैंने सारे सबूत इकट्ठे किए हुए हैं जो मैं पुलिस को देने जा रहा हूँ।
तो अभी अभी कब से इकट्ठा कर रहे हैं आप?
हैं?
कब से ये सब आपसे आपके पास कब से है जो इंफॉर्मेशन
ज़ाहिर सी बात है, जब से मैं बिग बॉस के घर से बाहर आया हूँ और जब से इन आतंकवादियों के साथ मेरी कट्टर दुश्मनी हो गई, तब से मैं डिटेक्टिव एजेंसीज को यूज़ कर रहा हूँ।
तो यूज़ कर रहे हैं तो आपने अभी तक अगर आपके पास कोई प्रूफ है जो देश के खिलाफ काम करने वाले लोग हैं तो आपने पुलिस को सौंपा क्यों नहीं?
हाँ। ऐसा है कि दिल्ली पुलिस सबसे करप्ट है, सबसे ज़्यादा करप्ट है। अभी भी आप ये देखिए कि 50 लाख रुपया इन लोगों ने टॉप टू बॉटम पुलिस वालों को दिया है, जिसके वजह से अभी तक उन आतंकवादियों की गिरफ्तारी नहीं हुई है मेरे कंप्लेंट दे देने के बावजूद भी। तो मैं उस पुलिस को मैं क्या दूँगा, उस पुलिस को मैं क्या दूँगा जिस पुलिस ने बॉडीगार्ड बनकर के इंदिरा गांधी की खुद इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हत्या कर दी, उस पुलिस को, इस, इस निकम्मे पुलिस को मैं क्या दूँगा?
तो फिर कौन करे कार्रवाई करेगा? कानून तो
मैं उसके लिए, मैं उसके लिए अपने केस के लिए मैंने प्रधानमंत्री जी से ये कहा है कि इसको, इस केस को का जो Investigation है वो एनआईए या सीबीआई को ट्रांसफ़र करें। मुझे उन पर भरोसा है, क्योंकि राजनाथ सिंह के डायरेक्ट सुपरविजन में वो चलता है, तो उसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं। और यदि वो ऐसा नहीं करेंगे तो हम उसके लिए देशव्यापी जन आंदोलन करेंगे।
अच्छा।
मेरे लिए, मेरे लिए दिल्ली हाई कोर्ट के फुल बेंच का जेड प्लस सिक्योरिटी का ऑर्डर है, उसके बावजूद भी चलिए मुस्लिमवादी सरकार थी उस वक्त नहीं दिया तो वो तो बात समझ में आती है। ये राष्ट्रवादी सरकार जिस नरेंद्र मोदी को मैंने प्राइम मिनिस्टर बनवाया, जिसके लिए मैंने दस साल अपने गंवाए, वो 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 भी यदि अभी फ़ाइल लेकर के बैठे हुए हैं तो ये दुर्भाग्य की।
मतलब अब मैं बाबा ओम जी ओम ओम जी आप कह रहे हैं कि यहाँ मोदी जी को पीएम आपने बनवाया?
की बात है। डेफिनेटली मैंने बनवाया है और ये मैं ये ये मैंने कह रहा हूँ, मोदी जी से आप पूछिए, मोदी जी से पूछिए, है बिल्कुल मेरे वजह से आई है।
कैसे? ये जो सीट ये जो सीटें आई हैं वो आपकी वजह से आई हैं सारी।
एक बात और आपको मैं और बता देता हूँ, ये पहली बार मैं नहीं बोल रहा हूँ। आप 1980 का फरवरी इशू इलस्ट्रेटेड वीकली माया पत्रिका ये सब उठाइए, उस वक्त भी 350 सीट जो इंदिरा गांधी को मैंने दिलवाया था वो उस, उसका एक सबूत है। मैंने 1978 में घोषणा की थी इसी प्रेस क्लब ऑफ इंडिया में कि इंदिरा गांधी को मैं 350 सीटों से मैं जनवरी 1980 में मैं प्रधानमंत्री बनवाने वाला हूँ। उसी तरह से मोदी जी के लिए भी 2004 में मैंने घोषणा की थी कि मैं 10 साल की तपस्या करने जा रहा हूँ। मोदी जी उस वक्त कुछ भी नहीं थे और मैं मोदी जी को मैं प्रधानमंत्री बनाऊंगा।
अच्छा ये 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 बताइए बताइए कि आप पे ये इल्ज़ाम है कि आप झूठ बहुत ज़्यादा बोलते हैं, हर चीज़ में झूठ झूठ कभी।
मैं देखिए देखिए देखिए, आपने मोदी जी की बात की, 8 जून 2013 का आप अपना ही रिकॉर्ड निकाल लीजिए। आप किसी भी टीवी चैनल का कोई भी उस दिन का सीरीज निकालिए। जब नरेंद्र मोदी जी ने मुझे गोवा से टेलीफोन किया, जहां पर राष्ट्रीय अधिवेशन चल रहा था, उन्होंने जब मुझे सवा ग्यारह बजे फ़ोन करके ये कहा कि स्वामी जी आडवाणी जी मुझे केंद्रीय अभियान प्रचार समिति का अध्यक्ष नहीं बनने दे रहे हैं, वो मुड़ उठ करके दिल्ली में बैठे हैं, आप कुछ कीजिए। उन्होंने तो मुझे ये कहा कि आप तांत्रिक क्रिया कीजिए, तो मैंने उनसे कहा इसमें कोई तंत्र क्रिया करने की जरूरत नहीं है, मेरी ओम जी हिंदू सेना मेरी आर्मी है और विद इन वन आवर आप एक घंटे के बाद कोई भी न्यूज़ चैनल खोल लेना, आप केंद्रीय प्रचार अभियान समिति के अध्यक्ष बन चुके होंगे। उस दिन शनिवार था और आप ये देखिए कि सवा ग्यारह बजे उन्होंने फ़ोन किया, मैंने पौने बारह बजे आडवाणी जी का घर घेर लिया था। आपकी पूरे ग्लोबल मीडिया वहाँ पर थी, लाइव टेलीकास्ट चल रहा था और वहाँ पर मैं आडवाणी जी से मैंने सिर्फ एक चीज़ कहा कि आप खाली हाथ नंगे पैर आप पाकिस्तान से आए थे, आपको हमने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तक बना दिया, इससे ज़्यादा कोई देश आपको कुछ दे नहीं सकता। चूंकि राष्ट्रवादी हैं नरेंद्र मोदी जी, आप उनको आगे प्रधानमंत्री बनने में बाधक मत बनिए, आप उनको बनने दीजिए। और फिर वो हुआ और तब से लेकर के जब तक प्रधानमंत्री बने तब तक मैं लगातार मैं उनके लिए कैंपेन करता रहा ऑल ओवर इंडिया।
अच्छा ठीक है। अच्छा आ, आ, आप आपने ठीक है आ, आपने मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया, ठीक है।
जी।
आप बताइए आप हैं क्या, स्वामी ओम क्या है?
स्वामी ओम एक राष्ट्रभक्त है। स्वामी ओम एक वो व्यक्ति है जिसने इस हिंदुस्तान से आतंकवादियों को खदेड़ा है, खदेड़ रहा है। स्वामी ओम वो व्यक्ति है जिसने नोटबंदी कराया। स्वामी ओम वो व्यक्ति है जिसने सर्जिकल स्ट्राइक कराया। स्वामी ओम वो व्यक्ति है जिसने हिंदू धर्म में कुठाराघात करते हुए जजों ने फूल विसर्जन पर रोक लगाया था, उसको हटवाया। जजों ने अस्थि विसर्जन पर रोक लगाया था, उसको हटाया। जजों ने दही हांडी पर रोक लगाया था, उसको हटाया। जजों ने पटाखों पर रोक लगाया था, उसको हटवाया। जजों ने ये सबरीमाला मंदिर में रजस्वला स्त्री को प्रवेश कराने की कोशिश की थी, उसको रोका। और ये स्वामी ओम वो व्यक्ति है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, रिकॉर्ड बोल रहा है। लोग ये ढोंगी साधु लोग जो हैं, जो दिन में भैया और रात को सैया करते हैं, वो लोग इससे जल रहे हैं क्योंकि स्वामी ओम जी जमीनी स्तर पर काम करता है और वो देश के लिए, धर्म के लिए मेहनत करता है, और ये लोग सिर्फ ऐश करते हैं हमारे बहू बेटियों का इज्जत लूट करके, इसीलिए वो जल रहे हैं।
अच्छा। अच्छा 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 बा, बाबा अभी बहू बेटी की बात कर रहे हैं आप, ये तो फिर नहीं मानते जो कह रहे हैं कि सबरीमाला में अगर औरतों की एंट्री की बात थी, आपने रुकवाया, क्या औरतों का हक नहीं है?
हाँ हाँ।
आप औरतों को बराबरी का, का दर्जा नहीं मानते फिर?
औरतों का हक है, मैं उसका मना नहीं करता, लेकिन रजस्वला स्त्री नहीं जा सकती। जो रजस्वला स्त्री अपने घर के किचन में नहीं जा सकती है, वो भगवान को कैसे स्पर्श कर सकती है, वो भगवान को की पूजा कैसे कर सकती है?
आप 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 भग, आप बाबा हैं।
ये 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 सुनिए सुनिए, हाइजीनिक हाइजीनिक दृष्टि से डॉक्टर्स भी कह कहते हैं कि ये जो चार दिन होते हैं, उन दिनों में स्त्रियों को जब वो रजस्वला होती है, उन दिनों में उनको अपने किचन तक में प्रवेश नहीं करना चाहिए। तो वो स्त्री कैसे वहां जाकर के अपवित्र कर सकती है, जबकि वो खुद अपवित्र है।
अच्छा ठीक है ठीक है, आप वो अब सब में आपका ही है, मतलब आप जो जो कहें वो सही, बाकी सब गलत है। ठीक है, आप आप ये बता आप या ठीक है, ये आप बिल्कुल सही कहते हैं।
मैं जो मैं वही कहता हूँ जो सही होता है, गलत मैं कहता ही नहीं।
आप ये बताइए कि बाबा या साधु का मतलब क्या होता है? वो जो सुनिए, वो साधु क्या वो साधु होता है जो मांस खाए, नंग औरतों के साथ, लड़कियों के साथ नाचे, क्या वो साधु होता है क्या?
मैं आपको बता देता हूँ, मैं उसका उसका उसी पर सुनिए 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 सुनिए, अब अब सुनिए सुनिए, साधु साधु का परिभाषा सुन लीजिए। सुनिए, शास्त्र में साधु की परिभाषा दी गई है, साधयति पर कार्यानि इति साधु। This is the definition of sadhu. शास्त्र ये कहता है जो दूसरों का हित चिंतन करे उसको साधु कहते हैं। साधु आप भी हैं, साधु ये भी हैं। कपड़े पहनने से कोई साधु नहीं होता। भाव होना चाहिए, मेरा भाव इस देश को सुपर पावर बनाना है, इस देश का भला करना है, तो मैं साधु हूँ।
ठीक है, भाव होना, भाव आप कह रहे हैं भाव होना चाहिए ना, तो फिर आप ये गेरुआ वस्त्र ये सब ये ये इस वस्त्र को धारण करने का क्या मतलब है?
हाँ, मैं आपके दर्शकों को दिखाना चाहता हूँ कि ये, ये गेरुआ कलर नहीं है, ये रेड कलर है।
इस रूप का क्या मतलब है?
रेड कलर क्रांतिकारियों का होता है। और दूसरी बात यह है कि मैं तांत्रिक हूँ, ये तांत्रिक का वस्त्र है। और तंत्र में सुन लीजिए, जिसकी आप बात कर रहे हैं ना, तंत्र में पंचमकार कंपलसरी है। पंचमकार का मतलब होता है आ, मैथुन, मैथुन कहते हैं सेक्स को। पंचमकार का मतलब होता है मत्स्य, मछली खाना। पंचमकार का मतलब होता है आ, मांस खाना। ये सब कुछ तांत्रिकों के लिए कंपलसरी है। उसके बावजूद दुनिया में अकेला मैं ऐसा तांत्रिक हूँ जो इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करता, इसका विकल्प इस्तेमाल करता है। जैसे शराब के बदले में मैं गंगाजल पीता हूँ, वो मीट के बदले में मैं उड़द की माँ खाता हूँ। जहाँ पर नरबली का विधान है वहाँ पर नरबली देने के बजाय मैं पेठे की बलि देता हूँ, नारियल का बलि देता हूँ। ये सिर्फ और सिर्फ एक मैं ही ऐसा तांत्रिक पूरी दुनिया में जो उसका विकल्प इस्तेमाल करता है और सात्विक जीवन जीता है।
आ, आप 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 कह रहे हैं कि आप नॉनवेज नहीं खाते, चिकन मटन नहीं खाते। नेशनल चैनल पे सबके सामने पूरे इंडिया पूरे भारत ने देखा आप चिकन खा रहे हैं और आप कह रहे हैं कि मैंने
हाँ, मैं चिकन नहीं खा रहा हूँ, मैं चिकन नहीं खा रहा हूँ, आपको ये गलतफहमी है। मेरे मुझे सिर्फ वेजिटेबल को चिकन मटन के रूप में बना करके खिलाने के लिए स्पेशली बिग बॉस के प्रोग्राम शो में मनु पंजाबी को लिया गया था, क्योंकि वो उससे पहले ग्लोबल ग्लोबली जो five star seven star hotels हैं उन होटल्स का वो चीफ था और इस बात का वो एक्सपर्ट था कि वो वेजिटेबल को नॉन वेज के रूप में बना करके किसी को खिला सकता था। वो टोटली दूसरी बात, चूंकि मैंने जीवन में कभी भी नॉन वेज नहीं खाया, यदि मैंने वो नॉन वेज होता तो उसी वक्त मुझे वोमिटिंग होती है, प्रकृति का नियम है, मुझे कोई वोमिटिंग नहीं हुई, सीधे उसका सीधा सीधा मतलब देखिए ये जैन है, तो एक मिनट सुनिए, ये गवाह है, ये ये जैनी है, ये इनका पूरा खानदान पुश्तैनी शाकाहारी है।
तो तो देख
ये मेरे साथ में हमेशा रहते हैं। इनसे पूछे क्या कभी मैंने कोई नॉनवेज खाया है क्या?
नहीं तो विवाद क्यों हो जाता है? अगर नहीं खाया तो मनु भी आपके जिसका कह रहे कि आपके लिए लाया गया था, बिग बॉस ने आपके लिए एक सेफ लाया, ठीक है, तो वो भी आपके साथ नहीं था, वो आपके खिलाफ क्यों था?
विवाद तो हाँ हाँ। वो मेरे साथ में वो तो था, आज भी है, कल भी रहेगा। वहाँ पर तो सिर्फ स्क्रिप्टेड एक्टिंग करने के लिए दिया जाता था। मनु को क्या बोलना है, मुझे क्या बोलना है, मुझे बताया जाता था। वो सिर्फ टीआरपी बढ़ाने के लिए। यदि एक स्वामी को नॉनवेज खाते हुए दिखाएंगे तो टीआरपी बढ़ेगा, लोग हल्ला करेंगे एक साधु होकर के नॉनवेज खा रहा है।
अच्छा ठीक है, वो वो टीआरपी बढ़ाने के लिए है, तो क्या जो न्यूज़ चैनल पे हो रहा है, कहीं मारपीट हो जाती है, कहीं कुछ हो जाता है, क्या आप न्यूज़ चैनल का भी टीआरपी बढ़ाने का काम करते हैं?
ऐसा है कि मैं न्यूज़ चैनल को टीआरपी बढ़ाने का काम मैं नहीं कर रहा हूँ, वो सीआईए एजेंट्स हैं। इससे पहले एक चैनल पे बिग बॉस के, देखिए ये जो मन का मैल वाला फिल्म की बात है वो तो अभी चल रही है। मैं बिग बॉस के घर से जब बाहर आया था तो सीआईए एजेंट एक चैनल ने पूरी प्लानिंग के तहत सीआईए के साजिश के मुताबिक मेरे ऊपर में जानलेवा हमला करवाया, जो आप, आप लोगों ने देखा। उस चैनल को कोई नहीं पूछता था, लेकिन उस जानलेवा हमला के बाद उस चैनल की इतनी टीआरपी बढ़ गई कि वो चैनल वाले खुद भी आज कहते हैं कि स्वामी जी हमको ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा कमाई आपके आने के बाद हुई है।
मतलब आप
उससे पहले, उससे पहले सितंबर 2015 में एक दूसरे नेशनल चैनल पे मेरे ऊपर हमला करवाया गया था, तो वहाँ भी वही हुआ था। वहाँ पर क्या हुआ था कि वही औरत उससे एक साल पहले एक नेशनल पॉलिटिकल पार्टी के एक नेशनल स्पोक्स पर्सन को वो मार रही थी लाइव में और वो मार खा रहा था। उसका दुष्परिणाम ये हुआ कि एक गलत मैसेज गया कि हिंदुस्तान के जो मर्द हैं वो नामर्द हो गए हैं, वो औरतों से मार खाते हैं, और वहाँ पर घरों में जो उनकी बीवियाँ थी उनको प्रताड़ित करने लग गई। लेकिन जिस वक्त मैंने थप्पड़ मारा उस औरत को सितंबर 2015 में, तो एक ये दूसरा मैसेज गया कि हिंदुस्तान का मर्द फिर से मर्द बन गया है। और वहाँ वहीं पर वो जो उनकी बीवियाँ थी वो कहने लग गई कि रात को दो बजे भी तुम अपने प्रेमिका को लेकर के आए भी तो भी हम लोग कहेंगे नहीं कि वरना तुम स्वामी ओम की थप्पड़ मारेंगे।
अच्छा आप आ, स्वामी ओम का ये कहना है कि जो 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 मर्द औरतों पे हाथ उठाता है वो मर्द हो जाता है, ये कह रहे हैं, मतलब जो वही कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं?
ऐसा, ऐसा ये, ये मेरा कहना नहीं है, ये नहीं, नहीं, ये मेरा कहना नहीं है, ये लोगों नहीं, नहीं, ये मेरा कहना नहीं है।
मर्द का काम औरतों पर हाथ उठाना है?
आपके जो पत्रकार लोग थे, उसके बाद यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ प्रेस क्लब में, पत्रकारों ने कहा कि आपने हमारा जीवन का उद्धार कर दिया, हमारे साथ में रोज हमारी बीवियां लड़ती थी, आपकी घटना के बाद में बीवियों ने हाथ जोड़ने शुरू कर दिए। मैं देखिए, मैं तो नारी सशक्तिकरण का पोषक हूँ। मेरी सं, मेरी संस्था है global women welfare federation, Om ji के नाम से है, और उसमें मैं हमेशा हमेशा नारियों के लिए ही मैं काम करता हूँ। ये जो निर्भया बलात्कार कांड हुआ था उसका आंदोलन सारा मेरा किया हुआ है।
नहीं, आ, आप अभी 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 कह रहे हैं कि आप नारियों के लिए काम करते हैं, अभी कह रहे हैं कि नारी को पीटना चाहिए, उसको ऊपर नहीं बराबरी पे ना है।
नारी को मैं, अरे भाई वहाँ पर भी मैंने, मैंने नारी को नहीं पीटा हुआ है, नारी ने मेरे ऊपर में हमला किया है, मैंने अपने आप की बचाव की हुई, लेकिन ये आपके पत्रकारों का ये रिएक्शन था, उनका कहना था, मेरा कहना नहीं है। नारी तो पूजा होती, होती है, जत्र नारीस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। जिस घर में नारी की पूजा होती है वहाँ पर देवी देवताओं का निवास होता है। मैं खुद हर नवरात्रि में एक हज़ार आठ कन्याओं का पैर धोकर के चरणामृत पीता हूँ, उससे उससे और ये जो लेकिन हाँ, जो शूर्पणखाएँ होती हैं उनका नाक जरूर काटा जाता है। तो उनको आज भी आप ये देखते हैं कि आज इस देश में कितनी गलत परंपराएं चल पड़ी है। जिगोलो औरतें इतनी औरतें इतनी अजीब हो गई हैं जो पुरुष को लेकर के अपने बेडरूम में जाती है पैसा दे करके।
नहीं, आप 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 अरे अरे ठीक है, आप आपने इस पूरा सुधारने का ठेका ले रखा है, बाकी लोग कुछ नहीं कर रहे, लेकिन जब आप सही काम कर रहे हैं फिर क्यों विवादों में आ जाते हैं? कहीं मार पिटाई और ये सब कहाँ से आ जाता है?
देखिए, वो मार पिटाई करने वाले देशद्रोही लोग हैं, आम लोग नहीं है, देशभक्त लोग नहीं है। देखिए, जो देशभक्त हैं वो मेरे साथ में हैं, जो देशद्रोही हैं वो मेरे खिलाफ हैं और मुझे इससे कोई फर्क पड़ता नहीं। मेरे ऊपर में पहले भी आतंकवादियों की कई गोलियां मुझे सिर में लगी हुई है, कमर में लगी हुई है, फिर लग जाएगी, मैं चला जाऊंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं जिस काम के लिए आया हूँ, मैं रामराज्य की स्थापना करने के लिए आया हूँ, मैं बना करके जाऊँगा। मैं हिंदू राष्ट्र की स्थापना करने के लिए आया हूँ, बना कर, बना करके जाऊंगा। यदि किसी कारणवश उससे पहले मेरी हत्या भी हो गई तो मेरे शरीर का एक एक खून का खतरा इस देश को राष्ट्रवादी बनाते हुए हिंदू राष्ट्र और राम राज्य की स्थापना करेगा।
अच्छा, ये रामराज का क्या मतलब? हिंदू राष्ट्र रामराज हो गया, रामराज का क्या मतलब आप समझते हैं?
देखिए, राम राज्य का एक मिनट, मेरा
जो आप का जो आप कर रहे हैं बाबा, जो आप कर रहे हैं उसे रामराज आएगा क्या?
बिल्कुल राम राज्य आएगा। देखिए, जो मैं जिसकी बात आप बार बार इशारे में आप कर रहे हैं, मन का मैल, जब तक मन का मैल लोगों का नहीं निकलेगा, जब तक लोग अपने मन से अपवित्रता को नहीं निकालेंगे, जैसे अभी आप ये देखिए, वो जो वायरल हुआ पड़ा है वीडियो, उसमें लोगों की क्या स्थिति है, वो उसमें अपने मोबाइल में अपलोड करके जेब में लिए लिए घूम रहे हैं, हजारों लोगों को दिखा रहे हैं और रात को उसको देखते हुए सोते हैं। तो ये मन का ही तो मैल है भाई। आप, मैं उसी मन के मैल को हटाने के लिए ही ये फिल्म में फिल्म में एक्टिंग कर रहा हूँ।
कौन सी कौन सी फिल्म बनवा रहे हैं?
मैं नहीं बनवा रहा हूँ, वो तो डायरेक्टर प्रोड्यूसर बना रहा है, उसका नाम है मन का मैल, उसका फिल्म का नाम ही है। और उसका वासना से उपासना तक उसका स्क्रिप्ट है, सम्मुख से समाधि उसका स्क्रिप्ट है।
अच्छा, अभी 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 सुना है अभी एक और आप बहुत बड़ी फिल्म बना रहे थे जो इंडिया की सबसे महंगी मूवी थी, उसका क्या हुआ?
हाँ। मैं नहीं बना रहा हूँ वो भी, वो मेरे लाइफ बायोग्राफी पे है। ओम जी उस फिल्म का नाम है, वो हॉलीवुड में बनने जा रहा है और वो जाहिर सी बात है कि वो अ, इंडिया का ही नहीं, वर्ल्ड का सबसे कॉस्टली बजट का फिल्म होगा।
अच्छा, अच्छा हॉलीवुड में बनाने जा रहे हैं, सी आई सी आई ए वाले अमेरिका के जो एजेंसी है वो आपके पीछे है, फिर हॉलीवुड में कैसे पिक्चर बनाने जा रहे हैं? वहाँ आपके पीछे नहीं पड़ेंगे सी आई ए वाले?
देखिए, वो पढ़ेंगे, लेकिन जो जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं वहाँ के, वो बहुत पावरफुल हैं और वो सीआईए को कभी भी दो मिनट में खरीद सकते हैं, इतना उनके पास पैसा है, वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते।
दुनिया दुनिया की जो सबसे बड़ी एजेंसी है वो उसको वो खरीद सकते हैं, सी आई ए।
हाँ, बिल्कुल खरीद सकते हैं, बिल्कुल खरीद सकते हैं। वो अमेरिका में उद्योगपतियों की कमी नहीं है।
अच्छा, सी आई ए की क्या दुश्मनी है आपसे? आपके पीछे क्यों है सी आई ए?
सीआईए की दुश्मनी इसीलिए है कि वो जो नक्सल आतंकवाद है, जैसे अभी आपने सुकमा में देखा, झारखंड में देखा, ये जो कश्मीर में आप देख रहे हैं, ये लोग, एक मिनट, ये लोग इस देश को ईसाई देश बनाना चाहते हैं, जिसका मैं विरोध कर रहा हूँ पिछले पचपन वर्षों से।
वो सब सी सी आई ए।
मैं बनाने नहीं दूँगा, क्योंकि 200 साल हम लोग ईसाइयों के गुलाम रह चुके हैं और भुगत चुके हैं, फिर से हम गुलाम नहीं बनना चाहते हैं, इसीलिए हम उनका विरोध कर रहे हैं और वो मेरे ऊपर में जानलेवा हमला करवा रहे हैं।
आप बाबा, आप कोई ऐसी बात क्यों नहीं करते जिस पे लोग भरोसा करें?
वो वो अपना काम कर रहे हैं, मैं अपना काम कर रहा हूँ।
आप जो जो अभी तक कहते आ रहे हैं, क्या उस पर कोई भरोसा कर सकता है क्या?
मुझे इससे देखिए, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई भरोसा करता है नहीं करता। अभी भगवान सूर्य निकले हुए हैं, कोई भरोसा करे तभी वो सूर्य है और नहीं करेगा तो भी सूर्य है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं सच्चाई, सच को सच को कोई चिंता नहीं होती। मैं अपने स्वार्थ के लिए नहीं जी रहा हूँ। मुझे आज तक किसी हिंदू ने या किसी हिंदुस्तानी ने मुझे आज तक एक नया पैसा नहीं दिया। अपने पैसे से मैं सारा संघर्ष कर रहा हूँ। मैं, मैं भी सीआईए का एजेंट बनकर के खरबों रुपये ले सकता था, लेकिन और मेरे पास में ऑफर्स भी कई बार इन लोगों ने कोशिश की, मैंने उनको लात मार करके बाहर निकाला हुआ है। इसीलिए क्योंकि मुझे ये वर्ल्ड का सबसे सुपर पावर ये देश बनाना है, मुझे रामराज, इसीलिए रामराज का मतलब होता है अपराध मुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त, सभी सद्गुणों से संपन्न ऐसा देश, ऐसा राज्य जहाँ पर ताला लगाने की जरूरत ना पड़े, जहाँ एक दूसरे का कोई विरोधी ना हो। मेरा ये नियम है कि भगवान श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, ये न भावयता न ते देवा भावयंतो वह परस्परम भावयंत श्रेय परम वाप्स्यत। मैं परस्पर भाईचारा लोगों के अंदर भर करके इस विश्व को, इस देश को सुख शांति समृद्धि आनंद में बना करके रखना चाहता हूँ।
हाँ, कह रहे हैं आपकी ताला लगाने की ज़रूरत ना पड़े, कहीं कुछ होना, और आप पे चोरी का इल्ज़ाम लगा है, ये खबरें आई थी कि आप पे चोरी का इल्ज़ाम लग रहा है।
मेरे ऊपर में कोई चोरी का इल्ज़ाम नहीं है, ये सोनिया गांधी का खेल है। सोनिया गांधी चूंकि सीआईए एजेंट है तो वो उसके सीआईए के कहने पे ये सब कर रही है, मुझे इससे कोई फर्क पड़ता नहीं।
तो ये ये
और इसीलिए मैंने कांग्रेस को ख़त्म कर दिया। एक ज़माने में 1980 में कांग्रेस को मैंने शक्तिशाली बनाया था और सोनिया गांधी के इन हरकतों की वजह से कांग्रेस को मैंने ख़त्म कर दिया, जो बचा हुआ वो भी ख़त्म कर दूंगा।
अच्छा, अभी आगे आप किसको ख़त्म करने वाले हैं? अभी तो सोनिया ये ख़त्म कर दिया,
मैं देखिए, मैं दे, ये देशद्रोही अरविंद केजरीवाल है, इसके लिए जो हमने किताब लिखी हुई है देशद्रोही अरविंद केजरीवाल, करोड़ों की तादाद में हमने अभी भी इलेक्शन में बांटा है, पंजाब, गोवा, दिल्ली, और हमने अरविंद केजरीवाल को ख़त्म कर दिया है। जो बचा हुआ अरविंद केजरीवाल का आम आदमी पार्टी है, वो 2019 से पहले पहले उसका मैं नामो निशान मिटा दूंगा, कांग्रेस का नामो निशान मिटा दूंगा।
तो यहाँ पार्टी कौन सी रहेगी फिर?
जाहिर सी बात है, मैं मोदी जी का मित्र हूँ, मोदी जी मेरे मित्र हैं, मोदी जी राष्ट्रभक्त हैं, मैं राष्ट्रभक्त हूँ। और मेरी अपनी जो ओम जी हिंदू महासभा है, यदि मोदी जी ने जो हमको वादा किया है कि हम राम राज्य बनाने में आपका मदद करेंगे, हम हिंदू राष्ट्र बनाने में आपका मदद करेंगे, भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बनाने में हम आपका मदद करेंगे, जो कुछ भी उन्होंने गाय को राष्ट्रमाता बनाने का हम आपको सहयोग करेंगे, जो बहुत सारे उन्होंने मुझे वादे किए हुए हैं, यदि वो वादा पूरा नहीं करेंगे तो मेरी ये जो पॉलिटिकल पार्टी है ओम जी हिंदू महासभा, वो सत्ता में आएगी उन्नीस सौ अस्सी, मैं खुद प्राइम मिनिस्टर बनकर के सारा चेंज करूंगा।
अच्छा, तो अभी आप प्रधानमंत्री बनेंगे।
और अभी भी, अभी भी ये जो हमले, सुनिए, अभी भी जो हमले मेरे ऊपर में हो रहे हैं उसके पीछे शायद एक कारण और भी है, क्योंकि सीआईए को लग रहा है मैं अभी जुलाई में मैं राष्ट्रपति का इलेक्शन लड़ने जा रहा हूँ, और यदि नरेंद्र मोदी जी मेरे हिसाब से कैंडिडेट नहीं लाएँगे तो निश्चित रूप से मैं राष्ट्रपति बनूँगा, उन कैंडिडेट को मैं हराऊँगा।
अच्छा।
और सीआईए को लग रहा है ये राष्ट्रपति बन गए तो हमारा राज्य हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा।
आप अगर आपके मित्र हैं नरेंद्र मोदी तो आप खुद ही क्यों नहीं राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए बीजेपी के उम्मीदवार आप क्यों नहीं बन जाते?
मेरी एक आदत है, मैं हालाँकि ब्राह्मण हूँ, भीख मांगने का मुझे पूरा अधिकार है, मैं साधु हूँ, भीख मांगने का अधिकार है, लेकिन मैंने आज तक परमात्मा से भीख नहीं मांगा तो नरेंद्र मोदी से मैं क्या भीख मांगूँगा। मैं कर्म योद्धा हूँ, मैं कर्म करना जानता हूँ, कर्म से मैं कभी भी मांग करके नहीं, मैं अपना हक छीन करके लेता हूँ।
तो आप राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाले हैं।
मैं जुलाई में लड़ने जा रहा हूँ और शायद एक कारण ये भी है कि सीआईए परेशान है कि ये कहीं राष्ट्रपति बन गए तो सीआईए हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो जाएगा।
मतलब सीआईए का कोई और काम नहीं है, वो सिर्फ़ सब हाथ धो के स्वामी ओम के पीछे पड़े।
सीआईए के सीआईए के हाथ के पीछे, सीआईए के पीछे हाथ होकर अकेला मैं और मुकेश जैन पड़े हुए हैं, बाकी लोग तो फंड ले रहे हैं, तो वो क्यों सीआईए दूसरों के ऊपर हमला करेगा, हमारे ऊपर ही करेगा ना, जिससे उसको खतरा है।
तो ये थे स्वामी ओम, इनकी बातों से आप कितने इत्तेफाक रखते हैं, कितना मानते हैं, वो आपके ऊपर है।
देखिए, यदि गुलाम नहीं बनना है, यदि गुलाम नहीं बनना है तो आप मेरी बातों पर यकीन करके मेरा साथ दीजिए, और यदि गुलामी आपके खून में आ गई है तो वो गुलामी आपको मुबारक हो।
और और तो धन्यवाद ओम जी।